Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं bihari satsai की विशेषताओं का उल्लेख करें। इस क्वेश्चन का आंसर आपको अपने बोर्ड परीक्षा में कैसे लिखना है इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा 2016-2019 में पूछा जा चुका है, इसलिए भी ये हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। और ये प्रश्न हर वर्ष आपके बोर्ड परीक्षा में 20 मार्क्स का पूछा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एग्जाम में कुछ डिफरेंट करके भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे कि बिहारी के रूप वर्णन, सौंदर्य वर्णन की विशेषता बताएं। तो इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखना है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको हेडिंग डालना है बिहारी की सौंदर्य भावना का, क्योंकि हम bihari lal की सौंदर्य वर्णन को लिख रहे हैं। यहाँ पे बिहारी श्रृंगार के रसीद कवि हैं। नारी प्रकृति एवं भाव सौंदर्य के चित्तेरे बिहारी की एकमात्र कृति bihari satsai का जितना मान सम्मान हिंदी जगत में हुआ उतना बहुत कम ग्रंथों को मिल पाता है। इसका एक एक दोहा एक एक रत्न माना जाता है। और हमने पिछले वीडियो में पढ़ा भी था बिहारी जी के बारे में कि उन्हें एक दोहा के लिए एक स्वर्ण मुद्रा दिया जाता था, जयपुर के राजा मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा दिया जाता था। वो हमने बिहारी जी की काव्यगत विशेषताओं में पढ़ा था, ठीक है। और वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। bihari satsai की पचासों टीकाएं अब तक हो चुकी है। मुक्तक शैली में रचित इस कृति में वे सभी गुण विद्यमान हैं जो सफल मुक्तक काव्य के लिए आवश्यक माने गए हैं। बिहारी, उसके बाद पैराग्राफ चेंज करना है एंड लिखना है बिहारी सौंदर्य के चितेरे हैं। वे सौंदर्य की सत्ता आत्मगत मानते हैं, वस्तुगत नहीं। यह तो देखने वाले की दृष्टि है जो किसी भी चीज को सुंदर बना देती है। कोई वस्तु अपने में सुंदर या असुंदर नहीं होती। मन जिधर और जितनी रुचि दिखाता है वह वस्तु हमें उतनी ही सुंदर प्रतीत होने लगती है। उसके बाद इससे संबंधित एक दोहा देख लेते हैं। समय समय सुंदर सवै रूप कुरूप न कोई, मन की रुचि तेजी जीते तीत तेती रुचि होई। उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना है और लिखना है स्पष्ट ही बिहारी दृष्टा की दृष्टि में सौंदर्य मानते हैं। वस्तु वही है पर एक समय में वही सुंदर और दूसरे समय में वही कुरूप प्रतीत होती है। जैसे कि मानव का शरीर भी आप देख सकते हैं, एक समय ऐसा होता है कि वो बहुत ही सुंदर दिखता है और एक समय ऐसा आता है कि वह कुरूप दिखता है, यानी कि समय के साथ वस्तु बदल जाता है, परिवर्तित हो जाता है। वही यहाँ पे बिहारी जी कह रहे हैं। बिहारी की मान्यता है कि सौंदर्य की छटा तो प्रतिफल परिवर्तित होती है, यही उसकी नवीनता है और इसी का वह कभी पुराना नहीं पड़ता। नायिका के सौंदर्य का चित्रण करने के लिए बड़े बड़े चतुर चित्रकारों ने प्रयास किया पर वे सब मूढ़मति सिद्ध हुए। कोई भी उसकी सही तस्वीर नहीं उतार पाया, क्योंकि तस्वीर बनाने के बाद जब असल से उसका मिलान किया जाता तो उसमें बहुत कुछ परिवर्तन हो चुका होता। उसके बाद इससे संबंधित एक पंक्ति देखते हैं। लिखन बैठी जाकी सभी गही गही गरब गरूड़, भय न केते जगत के चतुर चितरे कूड़। बिहारी नारी सौंदर्य के चितेरे हैं। उसके अंग प्रत्यंग का मनोहर एवं चित्ताकर्षण चित्र सतसई में उन्होंने अंकित किया है। उसके बाद इससे संबंधित एक पंक्ति आपको लिखना है। अंग अंग छवि की लपटी उपटती जाती अछेह, खड़ी पात्रियो तऊ लगे भरी सी देह। नायिका के अंग प्रत्यंग से सौंदर्य की ऐसी लपटें उठ रही है कि वह अत्यधिक दुबली पतली होने पर भी सौंदर्य की पर्दों के कारण भरे हुए शरीर वाली अर्थात हृष्ट पुष्ट लग रही है। उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करके लिखना है। नायिका के क्षेत्र श्रृंगार रस में स्नान किए हुए उनमें से श्रृंगार रस टपक सा रहा है। वे नेत्र अपनी स्वाभाविक श्यामता से ऐसे काले हैं कि बिना काजल लगाए हुए भी वे खंजन पक्षी को लज्जित कर देते हैं। उसके बाद इससे संबंधित एक पंक्ति, रस श्रृंगार मजनू की कंजनु भंजनु then, अंजनु रंजनु हु बिना खंजन गंजन नैन। नायिका का सुंदर मुख पूर्णिमा के चंद्र की भांति प्रकाशित हो रहा है। उसका मुख की आभा के प्रकाश से वहाँ सदैव पूर्णिमा ही रहती है, अतः तिथि जानने के लिए वहाँ तो तिथि पत्र का भी आश्रय लेना पड़ता है, ऐसा बिहारी लाल जी कह रहे हैं। उसके बाद एक दोहा देखते हैं इनका। पतरा की तिथि पाइए या घर के चहु पास, नीत प्रति पुण्यों की रहत आनन ओप उजास। उसके बाद आगे पैराग्राफ चेंज करते हुए आपको लिखना है, बिहारी ने केवल नायिका के सौंदर्य का ही वर्णन नहीं किया अपितु नायक के सौंदर्य का भी चित्रण किया है। एक नायिका अपने नेत्रों की दशा का वर्णन करते हुए दूसरी सखी से कहती है, हरि छवि जल जब ते पड़े तब मैं छिन्न बिछुड़े न, भरत ढरत बूढ़त तरत रहत धरी लौ नैन। नायक के अंग प्रत्यंग की शोभा में नायिका का चित्त इस प्रकार हो गया है जैसे भंवर में पड़ी नाव जो बार बार वही चक्कर लगाती है और अंततः उसमें डूब जाती है। उसके बाद इससे संबंधित एक पंक्ति, फिरी फिरी चितु उतही रहुत टूटी लाज की लाव, अंग अंग छवि झौड़ में भयो भौर की नाव। उसके बाद अगला पैराग्राफ में आपको लिखना है, बिहारी की धारणा है कि सौंदर्य का प्राण तत्व तो प्रेम ही है। सौंदर्य की सार्थकता प्रेम भरी दृष्टि से ही है। यदि सुंदरता को किसी ने प्रेम भरी दृष्टि से नहीं देखा तो उस सौंदर्य की सार्थकता पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है। शरीर भी उतनी ही शोभा धारण करता है जितना प्रेम उसके प्रति रहता है। उसके बाद एक पंक्ति, यद्यपि सुंदर पुनि सगुनो दीपक नेह, तऊ प्रकाश करे तीतो भरिए जीतो स्नेह।
आगे हम देखते हैं bihari lal की नारी सौंदर्य और प्रकृति सौंदर्य के विषय में। bihari satsai में नारी सौंदर्य के साथ साथ भाव सौंदर्य एवं प्रकृति सौंदर्य की छटा भी विद्यमान है। सौंदर्य बाह्य रूपाकार में नहीं होता, अपितु उसकी सत्ता आंतरिक होती है। नेत्रों के सौंदर्य का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए बिहारी कहते हैं कि युवा अवस्था में प्रायः सभी तरुणियों के नेत्र नुकीले एवं बड़े बड़े हो जाते हैं, किंतु दृष्टि निक्षेप की कला तो किसी ही किसी विरली युवती में होती है। अनियारे दीर्घ दृगिनी कीति न तरुणी समान, वह चितवनी और कछु जिहि बस होत सुजान। उसके बाद भाव सौंदर्य के अंतर्गत बिहारी ने हाव भाव एवं अनुभाव योजना के द्वारा रमणीय दृष्टि का विधान किया है। यथा प्रथम समागमन के अवसर पर नायिका की चेष्टाओं का सौंदर्य देखते ही बनता है। भौहनु त्रासती मुख नटती आँखिनु सो लपटाती, ऐंची छुड़वाती करु इची आगे आवती जाती। bihari lal आगे कहते हैं, भौं से डरती है, मुख से नाना करती है, किंतु आंखें कुछ और कहकर लिपटती सी जान पड़ती है। हाथ खींचकर छुड़ाने का प्रयास करती है, किंतु इस प्रक्रिया में स्वयं आगे खींची चली जाती है। राधा कृष्ण की चेष्टा, वाक्य विनोद एवं उनमें चलने वाले परिहास का भी सुंदर चित्रण बिहारी ने अपने निम्न दोहे में किया है। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सौह करे भौहनु हंसे then कटे नटी जाए। kavi bihari lal जी कहते हैं कि वार्तालाप के लालच में राधा ने कृष्ण की मुरली छिपा कर रख दी है। जब कृष्ण मुरली मांगते हैं तो वह सौगंध खाकर कहती है कि मैंने तुम्हारी मुरली नहीं ली, किंतु कृष्ण समझ जाते हैं कि मुरली इसी के पास है, क्योंकि राधा अपने भावों में ही चतुरता से मुस्कुराती है। कृष्ण जब उसकी चालाकी ताड़ कर अपनी मुरली मांगते हैं तो वह फिर मुकर जाती है। पैराग्राफ आपको चेंज करना है एंड उसके बाद बिहारी जी के सतसई में प्रकृति सौंदर्य का भी चित्रण किया गया है, उसके विषय में हम लिखेंगे। प्रकृति सौंदर्य के भी विविध रूप सतसई में उपलब्ध होते हैं। वासंती पवन का चित्रण उसकी समस्त विशेषताओं के साथ बिहारी ने हाथी के सांग रूपक से निम्न दोहे में किया है। रणित भृंग घंटावली झरित दान मधुनीर, मंद मंद आवतु चलियो कुंजर कुंज समीर। इस पंक्ति के माध्यम से कवि कहते हैं कि भ्रमर रूपी घंटावली को बजाता हुआ, मकरंद रूपी मद को गिराता हुआ, कुंज समीर रूपी कुंजर यानी कि हाथी होता है, मंद मंद चला आता है। वासंती पवन की तीनों विशेषताओं शीतल, मंद, सुगंध यहाँ दिखाई देती है, इस पंक्ति के माध्यम से कवि ने बताया है।
उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको लिखना है, बिहारी सौंदर्य के कुशल चितेरे हैं, सौंदर्य की विविध छटाएं उनके काव्य में दिखाई पड़ती हैं। इनके काव्य की विषय वस्तु भी आकर्षक है तथा उनकी अभिव्यक्ति क्षमता भी उसी परिणाम में रमणीय है। यही कारण है कि उनका सतसई अलग लोकप्रिय रचना है। दोहे जैसे छोटे छंद में इतने सारे भावों का समावेश करने के कारण ही यह कहा जाता है कि उन्होंने गागर में सागर भर दिया है। bihari satsai के दोहों की प्रशंसा करते हुए इसलिए एक आलोचक ने कहा, सतसैया के दोहरे ज्यों नावक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। उसके बाद सबसे लास्ट में आपको निष्कर्ष के तौर पे लिखना है, निश्चय ही बिहारी सौंदर्य के कवि हैं। सुंदरता को देखकर उसको इस रूप में प्रस्तुत करना कि वह दूसरों को भी चित्ताकर्षक लगे समर्थ कवि की क्षमता ही होती है। कहना न होगा कि बिहारी इस कार्य में पूर्ण सफल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर आपको अपने बोर्ड परीक्षा में लिखना है। अगर प्रश्न आए कि बिहारी की सौंदर्य भावना की विशेषताएं लिखें या फिर bihari satsai की विशेषताओं का उल्लेख करें, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी तरीके से लिखना है। और फ्रेंड्स, अगर आप बिहारी की काव्यगत विशेषता देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। मैंने प्रॉपर नोट्स बनाया है बिहारी की काव्यगत विशेषता का और वहां पे आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.